jay singh आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और हम आज डिस्कस करने वाले हैं कुछ ज़बरदस्त बेईमानी के वायरल क्वेश्चन। और भी बहुत सारे क्वेश्चन होंगे लेकिन इसमें बेईमानी वाले क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस करेंगे हम, ठीक है। तो अगर ये सेशन अच्छा लगे तो आप लोग लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा, आप लोग शेयर भी करते रहिएगा, केवल लाइक करते हैं, ठीक है ना। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का ये क्वेश्चन, ठीक है। कह रहा है कि एक एक व्यापारी अपने वस्तु को क्रय मूल्य के 24% अधिक अंकित करता है और 15% का डिस्काउंट देता है और खरीदते समय 16% का प्रॉफिट और बेचते समय एक केजी में 101 ग्राम का धोखा देता है, यानी कि 899 ग्राम देता है, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे चलिए देख लेते हैं। सबसे पहली बात, एक मैं एग्जांपल लेके बता दे रहा हूँ कि जैसे 25% का लाभ होगा, 25% का अगर प्रॉफिट होगा तो 25% की जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है वो एक बटे चार होती है, ठीक है। तो चार में एक का प्रॉफिट होता है तो इसे पाँच बटे चार लिखा जाता है, ठीक है ना। इतनी बात क्लियर होगी। और देखिएगा एक बात और, जैसे मान लेते हैं कि 20% का लॉस हुआ, 20% का मतलब क्या होता है एक बटे पाँच, बीस परसेंट का लॉस, यहाँ पे माइनस तो यहाँ पे भी माइनस समझेंगे ऐसे ही, तो पाँच में से एक घटेगा तो क्या होगा, चार बटे पाँच होगा, ठीक है ना। तो ऐसा कुछ होता है। ये फ्रैक्शन अगर चेंज करना आप जानते होगे तो इसको बहुत ही आसानी से सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। तो चलिए हम इसको देखते हैं। चलिए कह रहे हैं कि हम इसको ऐसे समझ समझ लेते हैं कि जो shopkeeper है वो कितने का दिया, ठीक है, कितने का दिया और कितने रुपए लिया, कितने का सामान दिया और कितने का लिया, ये कितने का दिया कितने का लिया वो देख लेते हैं, ठीक है ना। जैसे ये मैंने ये shopkeeper के बारे में कह रहा हूँ कि shopkeeper ने कितने का दिया और कितने रुपए लिए, ये ऐसे समझ लेते हैं, थोड़ा सा इजी होगा, ठीक है ना। तो पहला वाला देखते हैं कि 24% अधिक वो मार्क करता है। 24% का मतलब क्या होगा, 24% की अगर फ्रैक्शन वैल्यू आप देखोगे तो छः बटे पच्चीस आएगी, ठीक है ना। तो अधिक मार्क करेगा तो फ़ायदा किसे होगा, बोलो भाई। अगर ये अगर दिया लिया ना दे करके आप ऐसे भी समझ सकते हो, जैसे मैं इसको ये लिख दे रहा हूँ, लिख के बता रहा हूँ, ये ऐसे लिख दे रहा हूँ कि ये कस्टमर है और ये shopkeeper है, ठीक है ना। आप इतना समझ रहे होगे कि कस्टमर को कितना का मिलेगा और shopkeeper कितना लिया, ऐसे समझ लेते हैं। तो अगर यहाँ पे अगर 24% अधिक मार्क करेगा तो देखिएगा आप यहाँ से इकतीस रुपये कस्ट shopkeeper को मिलेगा और पच्चीस रुपये कस्टमर, ठीक है ना। ये कह रहे हैं कि 25 कस्टमर को पच्चीस रुपये का सामान दिया लेकिन पैसा लिया इकतीस का, मैं ऐसा कहना चाह रहा हूँ। ये छः बटे पच्चीस का मतलब क्या होगा, इकतीस बटे पच्चीस होगा, ठीक है ना। तो पच्चीस रुपये का सामान दिया और इकतीस रुपये ले रहा है तभी तो फ़ायदा होगा। जब ज़्यादा मार्क होता है तो फ़ायदा किसे होता है, shopkeeper को होता है।
ऐसे ही दूसरा देखिएगा, कह रहा है कि पंद्रह परसेंट पर पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट देगा। अच्छा ये बताना, डिस्काउंट अगर दिया जाएगा तो shopkeeper को तो नुकसान होगा, ठीक है ना, मतलब कम पैसा मिलेगा। पंद्रह परसेंट डिस्काउंट का मतलब क्या होगा, तीन बटे बीस, ठीक है ना। तो ये बीस का सामान देगा और सत्रह रुपये लेगा, ऐसा हम समझ रहे, बीस रुपये का सामान देगा और सत्रह रुपये लेगा, क्योंकि उससे पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दिया है तो shopkeeper को कम पैसा मिलेगा, ठीक है ना। सोलह परसेंट का प्रॉफिट, सोलह परसेंट का मतलब क्या होगा, चार बटे में बीस। सोलह परसेंट का मतलब क्या होगा, चार बटे में बीस, सॉरी चार बटे पच्चीस होगा। सोलह परसेंट का मतलब चार बटे पच्चीस, ठीक है ना। तो प्रॉफिट किसे हो रहा है, shopkeeper को। तो ये उनतीस का पैसा लेगा और सामान देगा पच्चीस का, ये पच्चीस चार उनतीस होगा ना, तो कुछ ऐसा रेशियो बन रहा था, ठीक है। अगला देखते हैं अभी, अगला देखते हैं, कह रहा है कि उसने एक किलोग्राम में एक सौ एक ग्राम का धोखा दिया। अच्छा एक किलोग्राम मतलब एक हज़ार ग्राम, ठीक है ना, एक हज़ार ग्राम का पैसा लेगा, एक हज़ार ग्राम का पैसा लेगा और आठ सौ निन्यानवे ग्राम का सामान देगा। देख लेना ये एक सौ एक ग्राम कम है, ये मैं ऐसे कह रहा हूँ कि आठ सौ निन्यानवे ग्राम का सामान देगा, ठीक है ना। चलिए अब इसको हम देख लेते हैं कि कटेगा कैसे, ठीक है ना। ये इतने का बन रहा था तो इस ये सारा का सारा मल्टीप्लाई में होता है, ठीक है। तो इसको देख लेते हैं कटेगा कैसे। ये इकतीस गुणे उनतीस क्या होता है, आपको याद होगा मैंने बताया था कि उनतीस गुणे इकतीस अगर करना हो तो बीच में नंबर जो है तीस आता है, तीस का स्क्वायर माइनस एक, तीस का स्क्वायर नौ सौ होता है, अरे घटाएंगे तो आठ सौ निन्यानवे होगा, ठीक है। तो इसका ये आठ सौ निन्यानवे है, इस ये simplification से पता चलेगा। simplification की वीडियो देखे रहोगे तो जल्दी से कर लोगे। तो इकतीस गुणे उनतीस क्या होगा, आठ सौ निन्यानवे कट गया, ठीक है। पच्चीस गुणे बीस क्या होगा, पाँच सौ, पच्चीस गुणे बीस क्या होगा, पाँच सौ, पाँच सौ से कितने बार में कटेगा, दो बार में, ठीक है ना। तो देखना यहाँ पर आ क्या रहा है, यहाँ पर आ क्या रहा है, इधर पच्चीस आ रहा है और इधर क्या आ रहा है, चौंतीस आ रहा है। तो प्रॉफिट कितने का हुआ, प्रॉफिट कितने का हुआ shopkeeper को, नौ का, कितने पर, पच्चीस पर, और मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, नौ बटे पच्चीस का मतलब क्या होगा, छत्तीस परसेंट, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है। तो कुछ इसको इस ढंग से करेंगे, मैं इसको फिर से पढ़ दे रहा हूँ, बता दे रहा हूँ कि मैंने क्या क्या किया हुआ है, ठीक है ना। एक क्वेश्चन समझ लो, अच्छे से समझ लो, उसके बाद आप कर सकते हो। पहले इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद मैं आ, लेना चाहो तो ले लो, उसके बाद मैं फिर क्या करता हूँ कि फिर से बता देता हूँ, ठीक है ना। चलो फिर से मैं बता देता हूँ इसको, ये रेशियो बनाना बता दे रहा हूँ, बाकी सब तो आप कर लोगे, ठीक है ना। रेशियो बनाना मैं बता दे रहा हूँ, इसको कभी जोड़ना नहीं, जैसे मैंने रेशियो बनाया हुआ था उसको जोड़ नहीं लेना जल्दबाजी में, कुछ लोग जल्दी जल्दी में जोड़ लेते हैं, जोड़ना नहीं होता है उसको, मल्टीप्लाई में होता है सारा, तो मल्टीप्लाई रेशियो में होता है तो रेशियो में वो कटेगा, ठीक है ना। चौबीस परसेंट का मतलब होता है छः बटे में पच्चीस, छः बटे में पच्चीस। अच्छा अगर ज़्यादा मार्क करना होगा, पहले वाले से देखते हैं, मार्कअप ज़्यादा होगा, ये हमारा है कस्टमर जो मर रहा है और ये क्या है, shopkeeper है, ठीक है ना।
तो अगर चौबीस परसेंट अधिक अंकित करेगा, चौबीस परसेंट का मतलब होता है छः बटे पच्चीस, ये इकतीस होगा। तो अगर अधिक अंकित करेगा तो shopkeeper को ज़्यादा मिलेगा। तो मैंने ये ऐसे लिख दिया पच्चीस और इकतीस, ठीक है। पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट होगा, पंद्रह परसेंट का मतलब क्या होता है, तीन बटे में बीस। पंद्रह परसेंट का अगर डिस्काउंट देगा तो shopkeeper को कम पैसा मिलेगा, तो बीस में से तीन घटेगा तो सत्रह, और बीस किसे होगा, कस्टमर को, ठीक है ना। खरीदते समय सोलह परसेंट का चोरी करता है, सोलह परसेंट का मतलब क्या होगा, सोलह परसेंट का मतलब होगा चार बटे में पच्चीस। अच्छा, अगर खरीदते समय चोरी करेगा या लाभ कमाएगा, प्रॉफिट लेगा, तो याद रखना कि जब चोरी कर रहा है तो पच्चीस चार उनतीस होगा, उनतीस का सामान लाएगा और पैसा देगा पच्चीस का, क्योंकि उसने तो चार की चोरी कर ली, ठीक है ना। बेचते समय एक किलोग्राम में एक सौ एक ग्राम चोरी करता है, ठीक है ना, यानी कि पैसा लेगा एक हज़ार ग्राम का पूरा पूरा और देगा कितना, सामान कितना देगा, आठ सौ निन्यानवे ग्राम का देगा। तो ऐसा कुछ हो रहा है, तो ये रेशियो बन रहा है, तो इसको रेशियो मेथड से ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। बाकी एक क्वेश्चन और देखते हैं इस पर, ऐसे ही सॉल्व होगा, ठीक है। ये भी ज़बरदस्त क्वेश्चन है, पहले आप वीडियो रोक के खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए, उसके बाद तो मैं बताऊंगा ही, ठीक है ना। ये भी वायरल क्वेश्चन है, ये भी ज़बरदस्त क्वेश्चन है, मुझे नहीं पता कहाँ से भी आया, ये मेरे स्टूडेंट्स लोगों ने मेरे ग्रुप में ही भेजा है, मुझसे पूछा गया क्वेश्चन है या मुझे जहाँ से भी मिला है, ठीक है। अब इसको देखते हैं, a trader mark up his good by eighty percent, यहाँ पर भी सेम वही काम करेंगे, ठीक है ना, यहाँ पर भी सेम वही काम करेंगे। चलिए देखिएगा कैसे इसको इसको सॉल्व करते हैं। हमने ये कर लिया, ये क्या कस्टमर, और इधर क्या कर लिया shopkeeper, ठीक है, इधर इधर हमने क्या कर लिया shopkeeper, ठीक है। अगर 80 परसेंट अधिक मार्क करेगा तो देखना 80 परसेंट अधिक मार्क करने का मतलब क्या होता है भाई, चार बटे पाँच, मतलब पाँच में चार ऐड करेंगे तो नौ इधर जाएगा, पाँच इधर। या अस्सी परसेंट अधिक मार्क करेगा तो आप ऐसे भी समझ सकते थे कि इधर सौ सौ रुपये का सामान देगा और पैसा कितने का लेगा, एक सौ अस्सी रुपये का। तो देखो पाँच रेशियो नौ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसको कुछ ऐसे लिख सकते थे। अगला हम देखते हैं, कह रहा है कि डिस्काउंट दे रहा है बीस परसेंट का। बीस परसेंट का मतलब क्या होता है, बीस परसेंट डिस्काउंट का मतलब क्या होगा, फिर से चार बटे पाँच होगा, ठीक है ना। तो चार, एक मिनट, पाँच का सामान देगा और चार रुपये ले, लेगा। भाई जब डिस्काउंट देगा shopkeeper तो उससे कम पैसे मिलेंगे ना, नुकसान हो जाएगा उसे, कस्टमर को उस केस में फ़ायदा हो जाएगा डिस्काउंट के केस में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब ये sixteen whole sixteen point six seven percent का मतलब वन बाई सिक्स होता है, ठीक है ना। तो ये जो वन बाई सिक्स है वो क्या करता है, चोरी करता है खरीदते समय। अच्छा, एक बटे छः की चोरी करता है, एक बटे छः की चोरी करेगा तो चोरी करेगा तो उससे फ़ायदा होगा कितने का, छः पर एक, यानी कि सात रुपये का सामान लाया और पैसा कितने का दिया, छः रुपये का। तो एक का चोरी कर लिया ना, एक बटे छः देख लो। उसके बाद आगे देखो अभी कह रहा है कि as well as he cheats twenty five percent while selling, बेचते समय ट्वेंटी फाइव परसेंट की चीटिंग करता है। ट्वेंटी फाइव परसेंट का मतलब क्या होगा, एक बटे चार, यानी कि चार में एक का फिर से फ़ायदा कमाएगा, ठीक है ना। उसके बाद देखो एंड बीस आर्टिकल पर एक फ्री देता है, बीस आर्टिकल पर एक फ्री देगा। तो एक बात याद रखना कि जब फ्री दे रहा है, जब फ्री दे रहा है तो उसे नुकसान हो गया ना। जैसे इक्कीस सामान दिया और बीस का पैसा लेगा तभी तो एक फ्री गया, ये मैं कहना चाह रहा हूँ। अब यहाँ से आप देख लो, अब इसको कटा लो जैसे कटा सकते हो, ये ऐसे मैंने स्क्रीन कर लिया, अभी कटा लो, देखो कैसे जल्दी से कटाओगे, ठीक है। देख लो पाँच और चार बीस कटेगा, इस पाँच से ये पाँच कटेगा, बोलो भाई। और आगे देखो, और आगे कटाओ इसको, इसको और कटाओ जरा, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, ट्वेंटी वन थ्री जा सिक्सटी थ्री होगा, लेकिन यहाँ पे अभी टू बचा हुआ है, तो टू इधर बचा है, फोर इधर बचा है, यहाँ पे फोर बचा है, इधर टू, कुल मिलके वन इस टू टू आया। सारी की सारी वैल्यू कट गई इसमें। वन इस टू टू का मतलब क्या हो रहा है, यहाँ से दिख रहा होगा कि हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है ना। एक का सामान कस्टमर को दिया, देख लो आप अभी देख लो, एक का सामान कस्टमर को दिया और पैसा लिया दो रुपये का, इस वाली लाइन से ये समझ में आ रहा है, तो हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। तो ये चोरी वाले क्वेश्चन ऐसे करोगे तो ईजी होगा, बस ये देखना है कि कितने का सामान लिया और कितने का पैसा दिया, वही सेट करते चले जाना इसमें, ठीक है। वही सेट करते चले जाओगे तो एकदम आसानी से ये सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन देख लेते इसी पर, लास्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक dukandar, ये अगला क्वेश्चन है, ये भी वायरल ही है, एक जो shopkeeper है twenty eight point five six percent बढ़ाकर मार्क करता है, तो twenty eight point five six percent की जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है वो टू बाई सेवन होती है, ठीक है ना। इसकी फ्रैक्शन वैल्यू अगर याद हो, ये सारा का सारा क्वेश्चन देख लो, ये सारा का सारा फ्रैक्शन वैल्यू पर डिपेंड है, ठीक है ना। मैं इसकी पहले फ्रैक्शन वैल्यू लिख दे रहा हूँ, उसके बाद आप लोग देख लो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी। इसकी सीधी सीधे मैं लिख दे रहा हूँ सबका, पहले वाले का टू बाई सेवन, दूसरे वाले का कितना होगा three by eight, twenty seven point two seven का थ्री बाई नाइन होगा उसका, ठीक है। Twenty two point twenty seven point two seven का थ्री बाई नाइन होगा। अगले वाले का देखते हैं, इसका वन बाई सिक्स होगा और नेक्स्ट वाले का किसका कितना होगा, ये eleven whole one by eleven, eleven whole one by nine का चार टाइम्स दिख रहा है, तो इसका फोर बाई नाइन होगा, ठीक है ना। लास्ट वाले का जो होगा फोर बाई नाइन होगा। अच्छा, इसका जो है थ्री बाई अलेवन होगा, ये जो ये वाला है इसमें एक मिनट हम लिख लेते हैं, ये twenty seven point seven seven का थ्री बाई अलेवन होगा, ठीक है, ये ऐसा कुछ होगा।
ये थ्री बाई एलेवन होगा, क्योंकि वन बाई एलेवन का जो होता है वो नाइन पॉइंट नाइन नाइन होता है, ठीक है ना। तो अगर थ्री टाइम दोनों तरफ करेंगे तो थ्री बाई एलेवन होगा और इधर क्या होगा, twenty seven point two seven percent होगा, ठीक है ना। तो ऐसा कुछ चलता है। तो अगर हमें फ्रैक्शन वैल्यू याद हो तो जल्दी जल्दी से कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। कह रहा है कि twenty eight point five six percent बढ़ाकर मार्क करता है, तो सेवन में अगर टू मार्क करेगा तो एक, एक तरफ कस्टमर एक तरफ shopkeeper लिख लिया मैंने। सेवन में अगर टू मार्क बढ़ाकर करेगा तो shopkeeper को नौ रुपये मिलेंगे और कस्टमर को सात, ठीक है ना। मतलब कस्टमर को सात रुपये का सामान देगा और पैसा लेगा नौ रुपये का, ऐसा कहना चाह रहा हूँ। फिर ठीक है, सत्ताईस दशमलव दो सात परसेंट का डिस्काउंट देगा, यानी कि ग्यारह में तीन का डिस्काउंट देगा तो आठ रुपये अपने लेगा और सामान देगा कितने का, ग्यारह रुपये का, ठीक है। खरीदते समय छः में एक की चोरी करता है, यानी कि सात का सामान लाया और पैसा दिया छः रुपये का। shopkeeper जो है सात का सामान लाया और पैसा दिया छः रुपये का। अच्छा, बेचते टाइम चार बटे नौ की चोरी करता है, ठीक है ना, चार बटे नौ की चोरी करता है, ठीक है, इसका भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि चार बटे नौ मतलब चार का वो चोरी कर रहा है नौ पर, तो नौ बेचने पर मतलब नौ का पैसा ले रहा है तो सामान कितने का दे रहा है, पाँच का। उसने चार का चोरी कर लिया, देख लो यहाँ पर चार का चोरी कर लिया हुआ है, ठीक है ना। चौवालीस दशमलव चार चार परसेंट की जो फ्रैक्शन वैल्यू होगी चार बटे नौ आएगी, ठीक है, यानी कि नौ पर उसने चार की चोरी किए हुआ है यहाँ पर, ठीक है ना। नौ पर चार की अगर चोरी कर रहा है तो पाँच ही तो दिया होगा, तो सामान पाँच दिया और पैसा लिया पूरा पूरा नौ का, ठीक है, ये इतना हो गया। और ग्यारह वस्तुओं पर एक फ्री देगा तो देगा कितना, बारह वस्तु, पैसा कितना लेगा, ग्यारह का। तो ये हमारा है रेशियो बन गया। अब इसमें हम कटाएंगे, जितना कटा सकते हो उतना कटा लो, ठीक है ना। देख लो यहाँ से ग्यारह से ग्यारह कटेगा, ठीक है ना, बारह और छः सेवेंटी टू हो गया, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू और नाइन एट जा सेवेंटी टू, ये भी कट रहा है, सेवन से सेवन कट रहा है, कट रहा है क्या बोलो भाई, तो बच क्या गया फाइव और नाइन, देख लो आप, ये वाली लाइन पूरी की पूरी बची हुई है, तो फाइव इस टू नाइन, तो प्रॉफिट कितने का हो रहा है, चार पर। प्रॉफिट कितने का हुआ, चार का प्रॉफिट हुआ out of five multiply by hundred, अस्सी परसेंट आ रहा है क्या, ठीक है, इसका अस्सी परसेंट आ गया। तो ये इतने इजी क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं होते हैं। ये आज आपका इसमें का दुख खत्म हो जाएगा जो चोरी वाला होता है बार बार बेचने का, तो इसमें देख के क्वेश्चन को बहुत ही उलझन होती है बच्चों को, तो ये ऐसे समझिए, ठीक है ना। मैं फिर से एक बार पढ़ दे रहा हूँ क्वेश्चन, बता दे रहा हूँ कि मैंने कैसे किया हुआ है, ठीक है। Twenty eight point five percent, twenty eight point five six percent की value seven by two by seven होती है, ठीक है, इसकी fraction value two by seven होती है। तो अगर टू बाई सेवन का मतलब क्या हुआ कि सेवन में टू का इंक्रीज करके वो मार्क कर रहा है, ठीक है ना, तो ये सात से नौ पे मार्क करेगा, सात का सामान देगा नौ का। ऐसे ही सारे क्वेश्चन हैं, ऐसे ही सब कुछ है। ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन होते हैं, इसको ठीक से देख लीजिएगा, ठीक है ना। एक बार फिर से आप वीडियो देख लोगे तो और क्लियर हो जाएगा, अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
खैर container contain twenty litre of milk initially, ten ten percent of milk is taken out, ten percent का मतलब two litre from this container and replace by water. If this process is repeated further three times, further three times मतलब आगे और तीन बार ऐसा प्रोसेस किया गया है, then what percent of total milk is remaining in the container. तो कितने परसेंट मिल्क बचा हुआ है, तो 20 लीटर का अगर 10 परसेंट के अकॉर्डिंग अगर हम निकालते हैं तो 2 लीटर होगा, फिर जो भी वैल्यू आएगी उसको percentage में बदलेंगे, ठीक है ना, 20 लीटर के अकॉर्डिंग। तो थोड़ा सा percentage में बदलने वाला एक स्टेप बढ़ जाएगा। हम का, काम क्या करते हैं यहाँ पर कि हमने जो मिल्क है वो टोटल इस इनिशियली हमने क्या लेट कर लिया, हमने इनिशियली लेट कर लिया कि जो टोटल है वो हंड्रेड लीटर है और दस परसेंट निकालना है, यानी कि रिमूविंग कितना करनी है, दस लीटर निकालनी है, ठीक है ना। हमने अभी से हंड्रेड लेके चल लिया, क्या फ़र्क पड़ता है बीस परसेंट बीस लीटर हो या कुछ भी हो, जब हमें टेन परसेंट निकालना है और आंसर भी percentage में बदलना है तो हम ऐसे ही लेके चलें, ईजिली एक ही स्टेप में आ जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसे क्वेश्चन में एक फॉर्मूला भी होता है कि remaining quantity, remaining quantity equal to total, एक minute, initial value one minus removing quantity upon initial value to the power n. जितने बार ये प्रोसेस किया जाता है उतने बार, अगर हर बार अलग अलग निकाला जाता है तो ये पावर न लिख करके one minus second time remaining by initial ऐसे कुछ लिखते चले जाएंगे, ठीक है ना। जैसे मान लो कि एक बार इनिशियल में हंड्रेड लीटर था, पहले बार बीस लीटर निकाला गया तो बीस बटे सौ लिख लिया मैंने, ठीक है ना। अगली बार क्या किया गया कि मान लो कि तीस लीटर निकाला गया तो वन माइनस तीस बटे में हंड्रेड लिख लेंगे। अगली बार क्या किया गया, चालीस लीटर निकाला गया तो वन माइनस चालीस बाई हंड्रेड कर लेंगे। ये ऐसे कुछ लिखते चले जाते हैं, तो इसका बेसिस ये है, ठीक है ना। तो चलिए हम इस क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अभी, ठीक है, हम इस क्वेश्चन अपने क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं अभी, ठीक है। चलो ये देखते हैं, कह रहा था कि रिमेनिंग मिल्क कितना बचा है, तो हमें पता है कि इनिशियल में हंड्रेड था और वन माइनस निकालना कितना है, दस बटे में सौ, रिमेनिंग वन माइनस दस बटे में सौ करेंगे तो क्या आएगा, नब्बे बटे में सौ आएगा क्या, वन में से माइनस करेंगे, और ये प्रोसेस चार बार किया गया इसलिए पावर चार होगा, तो hundred into nine by ten to the power four आएगा। ये होगा hundred into nine by ten to the power four, ठीक है ना, दोनों के पावर फोर। तो इससे ये कटाएंगे तो कितने बार में कटेगा, सौ बार में, ठीक है ना। यानी कि nine to the power four है, nine to the power four का मतलब क्या होगा, इक्यासी गुणे इक्यासी बटे में सौ, ठीक है ना। Nine to the power four का मतलब क्या होगा, इक्यासी गुणे इक्यासी बटे में सौ। अब इक्यासी का स्क्वायर या तो याद हो या तो सात सौ उनतीस में नौ का मल्टीप्लाई करा लेते, ठीक है ना। तो ऐसे भी कर सकते हो। इक्यासी का स्क्वायर मैंने निकालना बताया हुआ था, ठीक है ना, इक्यासी का स्क्वायर मैंने वैसे बताया हुआ था, अगर ना भी आता तो हम इसको कैसे कर लेते। नाइन का क्यूब कितना होगा, सात सौ उनतीस और नौ का मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करना था केवल, ठीक है। नाइन नाइन जा एट्टी वन, नाइन टू जा एट्टीन, ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, टू बचा है, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री और ये सिक्सटी फाइव, टू प्लेस पे decimal, sixty five point six one, sixty five point six one litre बच रहा था, लेकिन हंड्रेड में sixty five point six one कितना होगा, यही percentage भी बोला जाएगा। इसलिए मैंने हंड्रेड लिया हुआ था कि कोई भी कैलकुलेशन हंड्रेड पर किया जाता है percentage का, ठीक है ना। हंड्रेड में कितनी पार्ट है वही उसको percentage बोलते हैं। तो इसका आंसर ऐसे हम सॉल्व कर सकते थे, एक दो लाइन का ही क्वेश्चन था ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं, ये भी एक क्वेश्चन था, ठीक है। तो कह रहे हैं कि ratio of length and breadth of a rectangular park is four is to five. ये फाइव एक्स है और ये फोर एक्स है, तो ये वाला भी फाइव एक्स होगा और ये वाला क्या होगा, फोर एक्स होगा। तो अब बताना जरा इसमें, इसमें दिया हुआ कि जो स्पीड है फिफ्टीन किलोमीटर कम पर आवर है और बीस मिनट में एक राउंड कंप्लीट कर रहे हैं। उसकी स्पीड फिफ्टीन किलोमीटर पर आवर है और बीस मिनट में एक राउंड कंप्लीट कर रहे हैं। बीस मिनट का मतलब क्या होता है, वन थर्ड आवर। बीस मिनट का मतलब होता है one third hour, one third hour. तो इसमें डिस्टेंस देखें तो distance equal to speed multiply by time. Time कितना है, वन थर्ड, तो कितना आ रहा है, पाँच किलोमीटर। यानी कि ये, यहाँ से बात करें कि ये पूरा जो डिस्टेंस है रेक्टेंगल में वो कितना हो रहा है हमारा, देखें तो अट्ठारह एक्स हो रहा है क्या, और यहाँ पर कितना दिया है, पाँच किलोमीटर। तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एक्स की वैल्यू क्या आएगी, पाँच बटे में अट्ठारह आएगी, ठीक है। तो उसके बाद कह रहे हैं कि इसका एरिया क्या होगा, ठीक है ना, पूछ रहा है एरिया क्या होगा। तो आप जरा देख के बताना इसमें से एरिया क्या होगा, लेंथ इंटू ब्रेथ। एरिया क्या होगा, बीस एक्स स्क्वायर, ठीक है ना, मैं एरिया लिख रहा हूँ बीस। एक्स का मतलब क्या, एक्स स्क्वायर का मतलब क्या होगा, पच्चीस बटे में अट्ठारह का स्क्वायर कितना होगा, तीन सौ चौबीस। पच्चीस गुणे बीस कितना होगा, पच्चीस गुणे बीस कितना होगा भाई, मैं पूछूं पच्चीस गुणे बीस क्या होगा, आप बोलोगे पाँच सौ, और नीचे कितना है तीन सौ चौबीस, ठीक है ना। या तो आप पूरा डिवाइड करो, या तो अब पूरा डिवाइड करके आंसर फाइंड करो। और ऑप्शन देख लो जरा, डेसिमल के पाँच छः प्लेस पे तक दिया हुआ है, तो इसको डिवाइड करना थोड़ा मुश्किल काम है। तो आप बताओ जरा इसको कैसे जल्दी से सॉल्व करेंगे, एकदम ज़बरदस्त तरीका होने वाला है, आप जरा सोच लो। अभी मैं बताता हूँ, देखो जरा, हम इसमें डिजिट सम यूज़ करेंगे। डिजिट सम ऊपर का कितना है पाँच और नीचे का कितना है नौ, तो नीचे का नौ है तो नौ का काम खत्म, कोई बात नहीं, हमें डिजिट सम केवल पाँच से ही है। हमारे जो ऑप्शन में जिसका भी डिजिट, डिजिट सम पाँच होगा वो आंसर होगा। नौ से डिवाइड करने के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है, वही ऊपर न्यूमरेटर वाला डिजिट सम हो जाता है, ठीक है ना। ऑप्शन पे चलते हैं अभी, डिजिट सम देखो जरा, ये आ, एक मिनट मैं इसको थोड़ा पतला कर लूँ। यहाँ पर देखना आठ और एक नौ हो गया, आठ और एक ये नौ हो गया। अभी और अभी थोड़ा सा मोटा चल रहा है, इसको और अभी पतला कर चलिए देखिएगा, ये आठ और एक नौ हो गया, ये पाँच चार नौ हो गया, एक मिनट, पाँच चार नौ हो गया और ये नौ भी कट गया, तीन दो पाँच बच रहा है। पहला ऑप्शन में पाँच दिख रहा है, दूसरे ऑप्शन में देख लें एक आठ नौ पीछे वाला, ये जितने बार नौ दिखेगा वो काट लेते हैं डिजिट सम में। ये भी नौ गया, ये पाँच चार नौ गया, ठीक है ना, चार दो छः बच रहा है इसमें, इसमें नहीं हो रहा है, आठ एक नौ हो गया, ये पाँच चार नौ हो गया और ये भी नौ कट गया, आठ चार बारह, बारह का मतलब क्या होगा तीन, ये भी नहीं हो रहा है, ये पाँच चार नौ कट गया, ये भी नौ कट गया, ये भी नौ कट गया, आठ दो दस से ग्यारह, ग्यारह का मतलब क्या होगा दो, तो डिजिट सम क्या आ रहा है पाँच, पहले वाले में आ रहा है। तो इस तरह से पहले वाले को हम हिट कर सकते थे, ठीक है। तो डिजिट सम भी आना चाहिए, बाकी डिवाइड करोगे बहुत लेंदी होगा, डिवाइड कब तक करोगे। ये छोटा सा क्वेश्चन था, इजी क्वेश्चन था, लेकिन इसमें क्या बस कैलकुलेशन फंसा दिया था, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कैलकुलेशन वाली simplification वाली आप वीडियो देख लो कैसे सॉल्व करते हैं, उसमें पच्चीस क्वेश्चन भी मैंने कराए हुए हैं और भी क्वेश्चन कराने हैं। तो ये सब simplification अगर आता रहेगा तो किसी भी क्वेश्चन में काम दे देगा, ये नहीं कि उसके लिए पार्टिकुलर आपको अलग से क्वेश्चन पूछेगा, ऐसा नहीं होने वाला है। ऐसा कम केसेस में होता है, कभी कभी simplification के banking में तो पूछ लेता है अक्सर, एसएससी में कम ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो आप simplification की भी वीडियो देखो। चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है और इसका ऑप्शन भी दिया हुआ है आठ दस बारह सोलह, इसको भी ज़बरदस्त तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। कह रहा है कि A B alternate, A plus B, यानी कि पहले ए जाएगा उसके बाद बी जाएगा, अगर अल्टरनेटली वर्क करेंगे तो ग्यारह दिन में कंप्लीट होता है, ठीक है ना। तो हम इसको पहले बेसिक से समझ लेते हैं, उसके बाद हम शॉर्टकट यूज़ कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि सभी इसमें इसमें सभी तरह के बच्चे देख रहे होंगे। तो हमने क्या किया कि ए को सिक्स डे दिन काम कराया, सिक्स डेज, और बी को कितने दिन काम कराएंगे, फाइव डेज। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ देखना, पहले दिन कौन जाएगा, ए जाएगा, फिर बी जाएगा, फिर A B A B A B, ठीक है ना, ए बी, ठीक है ना। तो अभी दस दिन हुआ, अगले दिन कौन जाएगा, ए, तो ये छः दिन हो गया, ये पाँच दिन हो गया। इसलिए मैं ऐसा करना चाह रहा हूँ, ऐसा मैंने किया है, ठीक है ना। पहले काम अगर ये भी ना समझ में आ रहा हो तो हम ऐसे करते हैं, ए और बी है, अगर एक एक दिन काम करना है और ग्यारह दिन कम करना है तो हम क्या करेंगे, पाँच पाँच दिन करा लेंगे, फिर अगले दिन ए की बारी होगी तो छः दिन ए हो गया और बी कितने दिन हो गया, पाँच दिन। और दूसरे केस में कह रहा था कि जो ए है वो पहले बी और ए स्टार्ट करें तो पैंसठ से ही sixty five by six days दिन में काम कंप्लीट होता है। इसका मतलब ten whole five by six days में काम कंप्लीट होता है, ठीक है ना। तो हम क्या करते हैं कि पाँच पाँच दिन दोनों को करा लेते हैं। दूसरे केस में देखें तो, तो पाँच दिन मैंने ए को कराया, पाँच दिन मैंने बी को कराया, और स्टार्ट कहाँ से करना है, बी से, ठीक है ना। तो अभी जो नेक्स्ट डेज होगा वो बी जाएगा, फाइव बाई सिक्स डेज।
ठीक है, मैं इसको अभी हटा लेता हूँ। इतना काम करना था। तो पाँच दिन यहाँ पे भी ए कर रहा था, यहाँ भी पाँच दिन, बी भी यहाँ पे पाँच दिन, यहाँ पर भी बी पाँच दिन। तो ए के एक दिन का काम यहाँ पर अगर रिलेशन जल्दी से निकालना होता तो ऐसे करते, ए के एक दिन का काम बी कितने दिन में कर रहा है, पाँच बटे छः दिन में कर रहे हैं। तो यहाँ पर six A equal to five B आपको दिख रहा होगा इस वाली लाइन से, six A equal to five B आप रिलेशन बना सकते थे, ठीक है ना। तो इसमें मेन बात थी रिलेशन बनाना ही, ठीक है, बाकी और कुछ नहीं था इसमें, कैसे आप रिलेशन बना सकते हो जल्दी से वो करना था। तो अगर हम यहाँ पर फिर से अगर देखें दूसरे तरीके से, कुछ लोगों को ये बात ना समझ में आ रही होगी तो हम देख लेते हैं। ए कितने दिन गया, सिक्स दिन, बी कितने दिन गया, फाइव बी, ठीक है ना। और उसके बाद देखो दूसरे अगर केस में बात करें तो ए जो है, पहले बी को देखें, बी स्टार्ट कर रहे हैं ना, बी प्लस ए, तो बी जो है पाँच से ही पाँच बटे छः दिन जाएगा और ए कितने जाएगा, पाँच दिन, पाँच दिन ही जाएगा, ठीक है। तो अभी इसको ज़रा सब्ट्रैक्ट करना इधर ला करके ए, इसको सब्ट्रैक्ट करना इधर ले जाके पाँच बटे छः बी बचेगा। तो फिर से तो वही आ गया ना, six A equal to five B, ठीक है, six A equal to five B. तो पूछ रहा है कि ए अकेले कितने दिन में काम करेगा, तो हम क्या करते हैं कि किसी एक टर्म में बताते हैं, या तो ए में या तो बी में। तो हमें पूछ रहा है ए के, ए का दिन, तो हम ए के टर्म में बदलेंगे, बी में बदलने का कोई मतलब ही नहीं है, आंसर हमें ए का फाइंड करना है। तो ठीक है, तो हम फाइव बी के जगह पर रिप्लेस क्या करेंगे, सिक्स ए। देखना यहाँ पर फाइव बी के जगह पर क्या रिप्लेस कर सकते हैं, सिक्स ए, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर सिक्स ए रिप्लेस कर देंगे तो देख लेना जरा, यहाँ पर फाइव ए बी के जगह पर अगर हम सिक्स ए रिप्लेस कर देंगे तो क्या होगा, यहाँ पर अगर सिक्स ए कर देंगे तो क्या होगा, बारह ए हो गया क्या, बारह ए का मतलब क्या है, ए बारह दिन में कर सकता है, ठीक है ना। ये इसका लॉजिक था, जल्दी से ऐसे कर सकते थे, ठीक है। चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये था, A can do a piece of work in twelve days, B is fifty percent more efficient than A. तो ए और बी की अगर हम इफिशियंसी, एफिशिएंसी की बात करें तो ए जो होगा वो टू यूनिट होगा, तो बी जो होगा वो थ्री यूनिट होगा, फिफ्टी परसेंट मोर एफिशिएंट। कहने का मतलब ऐसे कर सकते थे कि अगर ए की एफिशिएंसी अगर हंड्रेड हो तो बी की एफिशिएंसी कितना होगी, डेढ़ सौ परसेंट होगी, ठीक है ना। तो ये दो और तीन बार में कट रहा है क्या, पचास से, ठीक है। तो अगर एफिशिएंसी ये है तो टाइम का रेशियो क्या होगा, उल्टा होगा, थ्री इज टू टू, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर कह रहा है कि ए जो है बारह दिन में काम कर रहा है, तो ए का बारह दिन बनाने के लिए चार चार का मल्टीप्लाई कर लिए, तो ए बारह दिन में काम करेगा तो बी आठ दिन में काम करेगा, ठीक है ना। ये इसका सिंपल सा क्वेश्चन था, ये सिंपल सा लॉजिक था इसमें, ठीक है। बाकी अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। जो इफिशियंसी और टाइम होता है उल्टे का रिलेशन होता है, ये बस याद रखना।
ये भी एक अच्छा क्वेश्चन था, ये भी वायरल क्वेश्चन था और कह रहा था कि एक आइटम है वो दो सक्सेसिव गेन लाभ पर बेचा जा रहा है, ठीक है ना, sixty six point six seven percent और thirty seven point five percent. अच्छा, sixty six point six seven percent की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, हमें तो पता है ना, thirty three point three three की क्या होती है, वन बाई थ्री, तो डबल करेंगे तो क्या होगा, टू बाई थ्री, ठीक है ना। जैसे देख लेना वन बाई थ्री, एक मिनट, वन बाई थ्री का मतलब क्या होता है, thirty three point three three, अगर डबल करेंगे तो क्या होगा, टू बाई थ्री होगा, और इधर डबल करेंगे तो six six point six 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 होगा, और लास्ट वाला जब छोड़ेंगे तो यहाँ पर सेवन हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू टू बाई थ्री होती है, जो पहला वाला है उसकी फ्रैक्शन वैल्यू टू बाई थ्री होगी, ये ऐसे ही इसकी फ्रैक्शन वैल्यू टू बाई थ्री होगी। इसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी, थ्री बाई एट होगी, साढ़े बारह का तीन गुना है वो, ठीक है ना। साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, वन बाई एट, तो ये तीन गुना है तो थ्री बाई एट कर लिया। तो ये बस टर्म, ये सब बातें अगर फ्रैक्शन वैल्यू याद रखोगे तो जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व होगा, ठीक है ना। बाकी देखो इतने परसेंट के लाभ पर बेचा जाता है, ठीक है ना, तो इसको सॉल्व करते हैं। हमने मान लिया कि उसका प्राइस पी था, ठीक है ना, तो पहली बार बेचा गया टू बाई थ्री के लाभ पर, यानी कि फाइव बाई थ्री पर बेचा गया। दूसरी बार कितने पर बेचा गया, three by eight, three by eight का मतलब अलेवन बाई एट हो जाएगा ना, थ्री बाई एट का प्रॉफिट कराना है तो क्या होगा, अलेवन बाई एट हो जाएगा ये, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, अभी आगे देखते हैं। इसमें कह रहा है कि तो इसके बाद जो इसका अंतिम मूल्य है वो कितना रहा है, three four one double zero आ रहा है। तो इसकी प्राइस क्या थी, ठीक है ना, इसकी प्राइस क्या थी, तो सिंपल इसको हम डिवाइड कर लेंगे, ठीक है, डिवाइड करते, चलिए इसको डिवाइड करते हैं। हम ग्यारह से इसको डिवाइड करेंगे, कितने बार में कटेगा, तीन बार में और एक, ठीक है ना, इतनी बात क्लियर होगी। उसके बाद पाँच से अगर डिवाइड करेंगे तो कितने बार में, छः बार में तीन सौ, तीन हज़ार, साठ बार में छः सौ बार में, और सौ का बीस बार होगा तो छः सौ बीस बार हो गया, ठीक है। चौबीस का मल्टीप्लाई करेंगे तो चौबीस का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, देख लेते हैं। चौबीस का मल्टीप्लाई, ये पी की वैल्यू क्या होगी, ये आठ तीन चौबीस इधर आएगा तो जीरो होगा, दो बार में अड़तालीस होगा, चार बचा चौबीस गुणे छः एक सौ चौवालीस, चार एक सौ अड़तालीस, ठीक है ना, चौदह आठ सौ अस्सी आ रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऐसे था। केवल हमें फ्रैक्शन वैल्यू याद रखनी होगी, फ्रैक्शन वैल्यू याद है तो हम बाकी सब कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, ये भी अच्छा क्वेश्चन था, बस बच्चे समझ नहीं पा रहे थे इसके आ, कहने के लैंग्वेज को, ठीक है ना। कह रहा है कि the price of raw ingredient has increase by ten percent and labour charge also increase by fifteen percent. Labour charge है जो वो, एक minute, labour charge also increase by increase from fifty percent to twenty percent. जो लेबर चार्ज है पंद्रह परसेंट से बीस परसेंट हो गया। तो अगर वही प्राइस रखना है तो उसके टोटल कॉस्ट में कितने की कमी करनी होगी, ये क्वेश्चन पूछ रहा था, और ऑप्शन आपके पास है नीचे ऐसे, ठीक है ना। चलिए तो हम पहले क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, देखते हैं उसके बाद ऑप्शन मैच कर रहे हैं या नहीं। तो कह रहा है कि इसमें हमने मान लिया कि जो उसकी कॉस्ट प्राइस थी सौ रुपये थी और पंद्रह परसेंट लेबर चार्ज था, ठीक है।
कॉस्ट प्राइस सौ रुपये थी और जो लेबर चार्ज था कितना, पंद्रह परसेंट था। अभी जो उसमें उसकी जो प्राइस बढ़ गई है वो कितना हो गया है, तो ये जो है सौ रुपये से दस परसेंट बढ़ रहा है। कह रहा है कि जो रॉ मटेरियल का जो प्राइस है वो दस परसेंट बढ़ गया, तो बढ़ने के बाद क्या होगा, सौ से दस परसेंट बढ़ेगा तो क्या होगा, एक सौ दस, ठीक है ना। और कह रहा है कि जो लेबर चार्ज है वो पंद्रह से बीस परसेंट हो गया, ठीक है ना, पंद्रह से बीस परसेंट हो गया, ठीक है। तो सौ पर पंद्रह रुपये था तो एक सौ दस पर अगर बीस परसेंट लगाएंगे लेबर चार्ज, रॉ मटेरियल पर लेबर चार्ज लगेगा, ठीक है ना, रॉ इंग्रेडिएंट पर, तो इसका बीस परसेंट क्या आएगा, बाईस रुपये, ठीक है। तो टोटल कितना हो जाएगा, एक सौ बत्तीस। एक सौ पंद्रह से एक सौ बत्तीस हो गया फिलहाल, ये क्वेश्चन हमारा चेंज हो गया, ठीक है ना, एक सौ पंद्रह से एक सौ बत्तीस हो गया। तो अगर हमें एक सौ पंद्रह फिर से रखना है तो कितना डिक्रीज करना होगा, आप यहाँ पर देख सकते हो कि सत्रह डिक्रीज करना है, कहाँ से, एक सौ बत्तीस से, मल्टीप्लाई बाई सौ, ठीक है ना, ये होगा, ठीक है। तो सत्रह सौ बटे में एक सौ बत्तीस डिवाइड करेंगे तो ये आएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है। आप इसको कर सकते हो, ईजिली डिवाइड कर सकते हो। तो ये सब कुछ वायरल क्वेश्चन थे जो कि अच्छे क्वेश्चन थे, और एक क्वेश्चन और बचा है उसको भी सॉल्व कर लेते हैं, अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये था, ये भी बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन था। तो इसके लिए आपको पहले बेसिक बातें समझनी होगी। तो बेसिक बातें क्या होती है, जैसे हम मान लेते हैं कि यहाँ पर हम नंबर लेके चल लेते हैं, ठीक है ना, जीरो पॉइंट थ्री सिक्स पर बार है, ठीक है ना, जीरो पॉइंट थ्री सिक्स पर बार है। तो इसको अगर हमें फ्रैक्शन में लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, फ्रैक्शन में लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे भाई, जरा बताना इसे, आप जरा सोचो खुद से कैसे लिखेंगे। आप लोगों ने देखा होगा क्या करते हैं कि छत्तीस लिखते हैं, छत्तीस में से जिस पे बार नहीं रहता वो घटा लेते हैं और नीचे क्या लिख लेते हैं, नब्बे। मतलब ये एक वैल्यू छोड़ी हुई है तो इसके लिए नौ लिखे और जिस पर बार है उसके लिए जीरो मैंने लिख लिया, ठीक है ना, ऐसा कुछ कर लेते हैं। तो इसको आगे सॉल्व कर लेते हैं, सेम लॉजिक हम यहाँ पर वही यूज़ करने वाले हैं। देखिएगा कह रहा है कि जीरो पॉइंट ए बी पे बार है तो हम इसको लिखेंगे A B minus A by ninety, ठीक है ना। बी ए पर बार है, ए पर बार है ना, तो बी ए माइनस क्या लिखेंगे, जिस पे बार नहीं है वो घटाएंगे और नीचे नाइन्टी इक्वल टू क्या दिया हुआ है, सेवन बाई थ्री। ये हमारा क्वेश्चन गिवन है, ठीक है। चलिए आगे की बात कर लेते हैं। हम यहाँ पर एलसीएम ले लिए, नाइन्टी हो गया, ठीक है ना। और हम जैसे यहाँ पर छत्तीस लिखा होता तो छत्तीस को क्या लिख सकते थे, दस गुणे तीन प्लस छः, मतलब ये अगर ए हो और ये बी हो तो हम इसको लिख सकते हैं दस ए प्लस बी, ठीक है ना। वही काम हम यहाँ पर करेंगे, ए बी को क्या लिख सकते हैं, टेन ए प्लस बी और आगे लिखा हुआ है माइनस ए। यहाँ पर बी ए को क्या लिखेंगे, टेन बी प्लस ए और आगे लिखा हुआ है, इसको इरेज कर लेते हैं, आगे लिखा हुआ है माइनस बी, ठीक है ना, minus B equal to seven by three. नीचे तीन से ये तीस बार में कट रहा होगा, ये आपको दिख रहा होगा, ठीक है ना। उसके बाद देखो minus A plus A minus B plus B, ठीक है, और ten A plus ten B equal to two hundred ten, आगे सॉल्व करेंगे, ten A plus ten B equal to तीस उधर जाएगा, सात के पास कितना होगा दो सौ दस, जीरो से जीरो कट गया और ए प्लस बी की वैल्यू ट्वेंटी वन आ गई, ठीक है। तो इसका आंसर ये था। तो ऐसे क्वेश्चन आप देख सकते हो, सॉल्व कर सकते हो, और बहुत सारे वायरल क्वेश्चन आते रहेंगे और जैसे जैसे क्वेश्चन आते रहेंगे मैं उसका सोल्यूशन देते जाऊंगा, ठीक है। और ये सब अच्छे क्वेश्चन होते हैं। वायरल क्वेश्चन का मतलब ये देख के ना छोड़ दो कि अरे ये तो मेरे टॉपिक का ही नहीं है, ठीक है, तो ऐसा नहीं किया करो। और इस वीडियो को अच्छे से देखो, समझो, और कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो मेरे telegram channel पे या व्हाट्सएप पे कहीं भी आप, अ, कांटेक्ट करके पूछ सकते हो डायरेक्टली, ठीक है। टेलीग्राम का मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप देख सकते हो। Thank you बच्चों।